दिल्ली हाईगोट ने e-commerce दिगज कमपनी Amazon की अचिकब और फ्यूचर रिटेल को रिलाइंस के साथ 24,713 करो रुपे के सौधे पर आगे बढ़ने से रोक लगा दी है गुरुवार को अदालत ने मामले में सिंगापूर इंटरमीडियरी का आदेश बरकरार रखा कोट ने कहा कि फ्यूचर ग्रुप ने जान बूच कर इंटरमीडियरी के आदेश का उलंगन किया है दोस्तो कोट ने किशुर ब्यानी और फ्यूचर ग्रुप के रिलेटिव्स की संपत्या यानि एसेट अटेच करने का आदेश दिया है इसके साथ ही आदालत ने फ्यूचर ग्रुप के डिरेक्टर को ये आदेश दिया कि वो प्यूचर ग्रिलीफ फंड में 20 लाख रुपे जमा करें इस रासी से बीपेल कैटेगरी के सीनियर सिटिजन को कोरोना वायस वैक्सिन उपलब्त कराई जाएगी दोस्तो इस खबर की वज़े से फ्यूचर ग्रुप के शेर होल्डर को घबराने की जुरत नहीं है फ्यूचर ग्रुप के मताबिक इस आदेश का कोई असर नहीं होगा क्योंकि मामला सुप्रिम कोर्ट के सामने विचारधीन है यानि अंडर कंसंटरेशन है और सुप्रिम कोर्ट इस पर अंदिम वैसला देगा आपको बता देगी सुप्रिम कोर्ट एपरिल के आखरी हफते में सुनवाई करेगी और NCLD भी इस मामले में सुनवाई कर रहा है तो दोस्तो ये थे कुछ अपडेट फ्यूचर ग्रुप को लेकर इस विरियों फिला लितागी मेल टेने विरियो में